किस शक्ति की उपासना करनी सर्वोत्तम है? भगवान शिव की या भगवान विष्णु की, भगवान शंकर की या फिर भगवान श्री राम जी की, गणेश जी की करें या फिर शनिदेव की, शक्ति मां सरस्वती की करें अथवा माता दुर्गा की या फिर माता लक्ष्मी की वंदना करें, किसकी करें? किसकी उपासना करना सर्वोत्तम है और किसकी उपासना नहीं करनी चाहिए? यह सवाल ही गलत है, क्योंकि अगर आप किसी एक के पक्ष में निर्णय सुना देंगे तो आलोचनाओं का तो आपको शिकार होना ही है। आपकी बात कोई मानेगा ही नहीं। मानेगा इसलिए नहीं क्योंकि कौन किसकी उपासना करे ये तो वो अपना निजी अधिकार समझता है। किसी को हनुमान जी प्यारे हैं, किसी को श्री राम जी प्यारे हैं, कोई कृष्ण जी का भक्त है, कोई माता दुर्गा का भक्त है, परंतु इन भक्तों में से एक भी भक्त जो जिसकी उपासना करता है वो किसी दूसरे देवी देवता की उपासना करने के लिए मना नहीं करता। हर कोई किसी की भी उपासना कर सकता है, ये उसकी अपनी पर्सनल चॉइस है, आप इसमें जरा भी दखल नहीं दे सकते। और यदि आप थोड़ी सी गहराई में जाएं, बस थोड़ी सी गहराई में, तो आप पाएंगे कि ये जितनी भी शक्तियां हैं जिनके नाम यहाँ पर अभी लिए हैं और तमाम ऐसी भी हैं जिनके नाम नहीं लिए गए लेकिन मौजूद हैं, तो आप यदि थोड़ी सी गहराई में भी जाएंगे तो आप पाएंगे कि इन शक्तियों के नाम भले ही अलग-अलग हैं, वस्तुतः ये सारी शक्ति एक ही है, एक ही है, ये सब अलग-अलग नहीं है। जो इन्हें अलग-अलग समझता है वो अज्ञानी है। दरअसल जब जब इस पृथ्वी पर शक्ति के जिस रूप की आवश्यकता महसूस होने लगती है, ये परम शक्ति जिसे ईश्वर कहा जाता है, उसी रूप में इस धरती पर अवतरित होकर अपना कार्य करती है और वापस अपने निज रूप में ही चली जाती है। उसके कार्य करने के दौरान उस शक्ति का एक विशेष नाम पड़ जाता है और लोग उस शक्ति को उसी रूप में पूजने लगते हैं। वस्तुतः तो एक ही है, इसलिए रामचरितमानस में कहा गया, जब जब होए धर्म के हानि, बाढ़ही असुर महा अभिमानी, तब तब धर प्रभु विविध शरीरा, हरहूं दयानिधि सज्जन पीरा। क्या कहा? प्रभु ही विविध शरीर धारण करके इस धरती पर आते हैं और संत जनों की पीड़ाओं का निवारण करते हैं। वस्तुतः ये सारे के सारे जितनी भी शक्तियां हैं ये वास्तव में प्रभु की ही शक्तियां हैं। प्रभु ही वास्तव में अलग-अलग समय पर अलग-अलग शक्तियों का रूप रख करके इस धरती पर अवतरित होते हैं और दुष्ट जनों का संहार करके वापस अपने निज रूप अर्थात सगुण रूप अर्थात प्रभु रूप अर्थात ईश्वर रूप में चले जाते हैं। दरअसल यहां यह समझना भी बहुत जरूरी है कि प्रभु का वह रूप जिसमें से ये सारी शक्तियां आती हैं, या ऐसा कहना चाहिए कि प्रभु जब अपने अलग-अलग रूप में आते हैं तो इनका ये रूप जो है ईश्वरीय रूप होता है। आप इनमें से किसी भी शक्ति को ईश्वरीय रूप में पूज सकते हैं, ध्या सकते हैं, आराधना इनकी कर सकते हैं, लेकिन इनका जो वास्तविक रूप है वो वास्तविक रूप ईश्वरीय रूप है और वो ईश्वरीय रूप निराकार भी है और साकार भी है। लेकिन ये ईश्वरीय रूप दरअसल ब्रह्म नहीं है। ब्रह्म तो अलग है और ईश्वर अलग है। ब्रह्म रूप जो है इनका तत्व रूप है। उस रूप को जानकर ही जीवात्मा मोक्ष को प्राप्त होती है। जो ब्रह्म है इसे आप ब्रह्म रूप भी नहीं कह सकते, क्योंकि ब्रह्म का कोई रूप ही नहीं है, वो तो अरूप है। इसी को तत्व कहा जाता है और इसकी जानकारी को तत्व ज्ञान कहा जाता है। ये तत्व ज्ञान जब जीव को हो जाता है इस मनुष्य शरीर के होते हुए, तो फिर यत्न करके जीव मोक्ष का साधन करता है, अर्थात अपनी मुक्ति का साधन वो बनाता है, उपाय करता है और इस ब्रह्म में इस शरीर को छोड़ने के उपरांत वो लीन हो जाता है, या फिर यूं कहें कि जाकर के अभेद हो जाता है। वो क्या है, उसकी पहचान क्या है, उसको हम कैसे कह सकते हैं कि परमात्मा क्या है? उस रूप को ही वास्तव में परमात्मा कहा जा सकता है या परमात्मा कहा जाता है। उसका वास्तविक वर्णन करते हुए तुलसीदास जी रामचरितमानस में कहते हैं, शिवजी इस दृष्टांत को समझाते हुए कहते हैं कि वो कैसा है, बिन पग चलई, उसके पैर नहीं है, अर्थात परमात्मा का जो तत्व रूप है उसके पैर नहीं है, लेकिन वो बिना पैरों के भी चलता है। बिन पग चलई सुनई बिन काना, उसके कान भी नहीं है, कर्ण भी नहीं है, लेकिन बिना कानों के ही वो समस्त संसार की बातों को, समस्त हरकतों को सुनता है। बिन पग चलई सुनई बिन काना, कर बिन कर्म करई विधि नाना, उसके हाथ भी नहीं है लेकिन बिना हाथों के ही वो सारे कर्म करता है। कर बिन कर्म करे विधि नाना, आनन रहित सकल रस भोगी, यद्यपि उसके पास जिह्वा नहीं है लेकिन उसके बावजूद भी वो समस्त प्रकार के रसों का आस्वादन करता है, रस लेता है। बिन वाणी वक्ता वर जोगी, तन बिन परस नयन बिन देखा, ग्राहा घ्राण बिन बास अशेषा। यद्यपि उसके शरीर भी नहीं है लेकिन हर चीज को वो स्पर्श करता है, नयन नहीं है लेकिन फिर भी सब कुछ देख रहा है। अस सब भांति अलौकिक करनी, वो जो ब्रह्म है सब कुछ उसी की मर्जी में होता है, उसी के द्वारा किया जाता है, लेकिन कोई भी उसे कर्म करते हुए, बोलते हुए, कुछ भी करते हुए देख नहीं सकता, महसूस नहीं कर सकता। वास्तव में ये ब्रह्म है, ऐसा ही है ब्रह्म जिसे परमात्मा कहते हैं। उपनिषदों में भी परमात्मा अर्थात ब्रह्म के बारे में कुछ इसी तरह से स्पष्ट लिखा है। अपाणी पादो जबनो गृहीता, पश्येत चक्षुष शरणोत्य कर्ण सवेति वेद्यम न च तस्यास्ति वेता तमाहुर ग्रहयम पुरुषम महंतम। वो महान पुरुष है। महान पुरुष का मतलब ये नहीं कि वो इंसान के जैसा दिखता है, वो महान पुरुष है। अपाणी पादो, पैर नहीं है फिर भी चलता है, हाथ नहीं है फिर भी सब कर्म करता है, नयनों के बिना देखता है, कानों के बिना सब कुछ सुनता है, शरीर नहीं है लेकिन सर्वत्र समान रूप से व्याप्त है। ऐसा परमात्मा वास्तव में ब्रह्म ही है। ये परमात्मा की पहचान है। यद्यपि आप देख नहीं सकते और ना ही वर्णन कर सकते हैं ऐसे परमात्मा के बारे में। आप कब देख सकते हैं ऐसे प्रभु को? जब आपके पास ज्ञान के नेत्र होते हैं, तभी आप ऐसे प्रभु को अनुभव भी करते हैं, महसूस भी करते हैं और देख भी सकते हैं। और जब आप ऐसे प्रभु का दर्शन कर लेते हैं सतगुरु की कृपा से, तब फिर आपकी भक्ति आरंभ होती है और आपके जीवन का मोल पड़ता है, क्योंकि प्रभु को जाने बिना आप अर्थात जीव मोक्ष को प्राप्त कर नहीं सकता। यद्यपि उस ब्रह्म को जो कहता है कि मैंने जान लिया है, वो झूठ बोलता है, ऐसे ब्रह्म को जाना नहीं जा सकता। लेकिन जो ऐसे ब्रह्म के बारे में कहता है कि मैं नहीं जानता, वास्तव में वो ब्रह्म को जानता है। जो ब्रह्म को जानने का दावा करता है नहीं जानता, जो जानने का दावा नहीं करता वो वास्तव में जानता है। वास्तव में ये परमात्मा, ये ब्रह्म ना ही तो निर्गुण है और ना ही सगुण है। निर्गुण और सगुण दोनों से न्यारा है। इसलिए कबीरदास जी ने कहा, निर्गुण सगुण दोनों से न्यारा, कहे कबीर सोई राम हमारा। ये ब्रह्म हर क्षण, हर पल, हर जगह मौजूद है, कभी भी कहीं से अनुपस्थित नहीं होता, लेकिन नजर नहीं आता। नजर किसे आता है? नजर उसे आता है जिस पर गुरु की कृपा होती है। कबीरदास जी एक अन्य स्थान पर लिखते हैं, पास खड़ा पर नजर ना आवे, ऐसा राम हमारा रे। खड़ा तो पास ही है लेकिन यह नजर नहीं आता, वो सबसे न्यारा है। पास खड़ा पर नजर ना आवे, ऐसा राम हमारा रे। है घट घट में घट की जाने, रहता खलक से न्यारा रे। कोई तो ध्यावे पीर पैगंबर, कोई ठाकुर द्वारा रे। जप तप संयम और व्रत कर करके सब जग हारा रे। बिना गुरु कोई लक्ष्य ना पावे, कहत कबीर बेचारा रे। कबीर साहब कहते हैं कि बिना गुरु के आप उस तक पहुंच ही नहीं सकते, चाहे आप लाख यत्न कर लो, जप कर लो, तप कर लो, संयम कर लो, योग कर लो, समाधि कर लो, कुछ भी कर लो, लेकिन आप ऐसे निराकार ब्रह्म तक तब तक नहीं पहुंच सकते जब तक आपके जीवन में पूर्ण गुरु का प्रवेश नहीं होता। जैसे ही आपके जीवन में पूर्ण गुरु का प्रवेश हो जाता है, आपकी समाधि लगनी आरंभ हो जाती है, आपको अपने इस मनुष्य जीवन का मोल पड़ता हुआ नजर आने लगता है। ऐसा ब्रह्म जानने योग्य है, जाना जा सकता है। उसे जानकर ही उपनिषद में ऋषि कहते हैं, वेदाह मेतम पुरुषम महंत मादित्य वर्ण है तमसह परस्तात् विदित्वादि मृत्यु में नान्य पंथा विद्यते अन्याय। अर्थात मैं उस महान पुरुष को जानता हूं, उस महान पुरुष को जानकर ही मृत्यु पथ से पार हुआ जा सकता है। इसके अलावा मृत्यु पथ से पार होने का कोई अन्य मार्ग है ही नहीं। जो इस ब्रह्म को जान लेते हैं वो अमर हो जाते हैं, जो नहीं जानते वे दुख भोगते हैं। उस ब्रह्म को जानकर ही जीव वास्तव में अपने आप को जान पाता है और फिर उसे पता चलता है कि उसके जीवन में जो समस्याएं हैं उन समस्याओं का मूल क्या है। उन समस्याओं का मूल उसकी अहम की वृत्ति है। अहम की वृत्ति को जब जीव मिटा देता है उस ब्रह्म में, उस ब्रह्म में झोंक देता है अपनी अहम वृत्ति को, तो फिर उसके पास कुछ भी नहीं बचता, शून्य भी नहीं बचता। और जब उसके पास शून्य भी नहीं बचता तो फिर किसी की बात उसे कड़वी ही नहीं लगती, क्योंकि उसके पास अहम वृत्ति फिर होती ही नहीं है। उसका अहम गल गया होता है, समाप्त हो चुका होता है। उसको उसके सामने कोई गालियां दे जाए, उसको उसके सामने कोई बेइज्जती कर जाए, या फिर उसके साथ कुछ ऐसा घट जाए जो यदि किसी जनसाधारण के साथ घटे तो या तो वो आत्महत्या कर ले, या फिर लड़ मारे, या दूसरे को मार दे, या स्वयं मर जा। लेकिन उस पर कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि फिर अब उसके पास अहम के नाम पर शून्य भी नहीं बचता। फिर उसका जीवन केवल और केवल ऐसे ब्रह्म को समर्पित रहता है। वो जानता है कि सारा खेल जो चल रहा है वो केवल माया मात्र है, माया के अतिरिक्त कुछ है ही नहीं। ये जगत उसे मिथ्या जान पड़ता प्रतीत होता है, बल्कि वो समझ जाता है कि ये जगत मिथ्या ही है। वास्तविक, वास्तविक सत्य क्या है? वास्तविक सत्य तो ब्रह्म है और उसके सामने हर क्षण हर पल ब्रह्म होता है। माया यद्यपि उसके सामने होती है, लेकिन वो समझ गया होता है कि माया क्या है, स्वप्नवत। और स्वप्न में जो कुछ दिखाई देता है वो जागने पर कहाँ चला जाता है, दिखाई ही नहीं देता। जागने पर उसका नाश हो जाता है, क्योंकि वास्तव में स्वप्न में दिखने वाला वास्तव में कुछ होता ही नहीं। इसी तरह से इस जीवित अवस्था में जो कुछ दिखाई दे रहा है वास्तव में वो है नहीं, ये एकमात्र भ्रम है। सत्य तो ब्रह्म है। और जब जीव इस ब्रह्म को जान लेता है तो उसके जन्म जन्मांतर के सारे कष्ट, सारे भ्रम समाप्त हो जाते हैं। वो वास्तविकता से परिचित हो जाता है। वो समझ जाता है कि मोह निशा जग शोभनहारा, देखत स्वप्न अनेक प्रकारा, यह जग जामनी जागही जोगी, परमारथी प्रपंच वियोगी। इस संसार में हकीकत तो यह है कि केवल ब्रह्म ज्ञानी ही जागता है, शेष तो सोते हैं। जो असंख्य ब्रह्म ज्ञानी आपको दिखाई दे जाएंगे ना, वास्तव में उनमें कुछ ही ब्रह्मज्ञानी हैं जो जाग रहे हैं, बाकी तो ब्रह्मज्ञान प्राप्त किए हुए हैं, लेकिन ब्रह्मज्ञानी वास्तव में है नहीं। ब्रह्मज्ञानी वो है जो जाग गया, माया का जिस पर असर नहीं होता। तो कृपा करो, बख्शिश करो, परमात्मा का जो वास्तविक स्वरूप है वो आपने समझ लिया होगा, और परमात्मा के वास्तविक रूप को समझ करके इस माया की नश्वरता से भी आप परिचित हो गए होंगे। वीडियो यद्यपि अत्यंत गहराई लिए हुए है, आपने पसंद किया है तो कमेंट करके बताइएगा जरूर, अच्छा लगा है तो शेयर कीजिएगा, चैनल पर यदि नए हैं तो आप इसे सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। इन्हीं शब्दों के साथ वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।